तो देखिए गाइस, आज मैं आलू से बनने वाली दो रेसिपी जैसे फ्रेंच फ्राई और chilli potato की रेसिपी शेयर करूँगी। पूरा वीडियो देखिएगा, इसकी मत करिएगा, जब भी आपको समझ में आएगा कि किस तरह से बनानी है और आपकी बहुत ही टेस्टी और कुरकुरी और बहुत ही टेस्टी बनने वाली चटकारेदार आपकी बनेगी chilli potato की रेसिपी। देख सकते हो जितनी अच्छी इसकी लुकिंग नज़र आती है उतनी ही ज़्यादा ये खाने में अच्छी है। तो पूरा वीडियो देखिएगा, स्किप मत करिएगा, जब भी आपको समझ में आएगा।
Hi hello guys, welcome back to my channel Tanvi kitchen channel में आप सभी का मोस्ट welcome है। तो आज फिर एक न्यू रेसिपी आपके साथ शेयर करने वाली हूँ और अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना मत भूलेगा, मेरे चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब। और हाँ, यदि आपको कोई कंफ्यूजन हो तो कमेंट करके पूछ लीजिएगा, मैं रिप्लाई ज़रूर दूंगी। तो देखिए मेरा वीडियो।
तो देखिए गाइस, ये ले लिए मैंने आलू, और आलू कोई ज़्यादा बड़े बड़े साइज़ के नहीं है, मेरे पास छोटे छोटे साइज़ के ही आलू हैं। तो आप चाहो तो आपके पास यदि बड़े साइज़ के आलू लंबे लंबे वाले तो वो हो तो और भी अच्छी बात है, पर मेरे पास बड़े साइज़ के नहीं थे, छोटे छोटे साइज़ के ही आलू थे। तो इन्हों को सबसे पहले मैंने धो लिया था, धो के फिर मैं क्या कर रही हूँ, इन्हों को छील ले रही हूँ। तो आलू की हम दो रेसिपी बनाने वाले हैं। ऐसे तो मैं chilli potato ही बनाऊँगी, पर जैसे आम जैसे हम फ्राई करेंगे तो उसकी फ्रेंच फ्राई भी बन जाएगी, तो आप उस तरह से भी खा सकते हो। तो मैं इसके बनाने का ट्रिक बताऊंगी कि आपकी फ्रेंच फ्राई बनाए तो बहुत ही कुरकुरी बने, और यदि आप chilli potato बनाए तो वो भी क्रंची लगे, टेस्टी लगे। तो देखिए गाइस, ये मैं आलू हैं, इन्हों को अच्छे से छील लिया है। छीलने के बाद में इसका गंदा पानी तो निकाल लिया है और दोबारा से मैंने अच्छा पानी डाल लिया है, बिल्कुल साफ़ हो गया है पानी। अब मैं क्या कर रही हूँ, ये आलू ले लिया है और इसको हम कट करने वाले हैं। तो इसके छोटे छोटे लंबे लंबे पीसेज हम कट करने वाले हैं। लंबे लंबे पीस में जैसे हम फ्रेंच फ्राई नहीं खाते वही पीस में हम कट करेंगे। तो यदि आपके पास थोड़े बड़े साइज़ के आलू हो, बड़े बड़े साइज़ के, तो उसकी बड़ी बड़े बनेगी। मेरे पास ज़्यादा बड़े साइज़ के नहीं थे, छोटे छोटे साइज़ के थे, तो इसलिए मैंने इस तरह के कट कर लिए हैं। तो यदि आपके पास बड़े साइज़ के हो तो इसका एक्स्ट्रा आगे पीछे का पार्ट काट लीजिए और फिर बाद में बीच के कर लीजिए, तो बिल्कुल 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 जैसे आप फ्रेंच फ्राई नहीं खाते, बिल्कुल इसकी शेप बहुत ही अच्छी आती है। पर मेरे पास इतने बड़े साइज़ के आलू नहीं थे, इसलिए मैं सिंपल ही काट ले रही हूँ। तो इन्हों को काट के सीधा आपको पानी में डाल देना है। पानी में डालने से क्या है कि काले नहीं पड़ेंगे और इसका अंदर का स्टार्च है वो बिल्कुल साफ़ हो जाना चाहिए जब तक इसका पानी चेंज कर लेंगे। तो ये हमारा जो फ्रेंच फ्राई हम कट कर लिए हैं, आलू की फ्रेंच फ्राई बनाने वाले हैं, इनको आलू को हम कट करके अलग से बाउल में डाल लिया है। पानी इसका बिल्कुल स्टार्च निकल चुका है। अब हम क्या करेंगे, दूसरे बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और फिर अब हम इसमें क्या क्या डालने वाले हैं पूरा देखिएगा, इसकी मत करिएगा जब भी आपका चटपटे पोटैटो फ्रेंच फ्राई बनेंगे और chilli potato बनेंगे। तो देख सकते हो गाइस, सबसे पहले मैंने डाला है लाल मिर्च पाउडर और हल्दी पाउडर। यदि आप लाल मिर्च पाउडर ना डालना चाहो तो इसमें इसमें आप जैसे चिली फ्लेक्स नहीं आते हैं वो इसमें डाल सकते हो, उससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और थोड़ा सा मैंने नमक डाल लिया ताकि फीका ना लगे, फीकापन ना लगे इसमें।
अब मैं क्या कर रही हूँ, इसमें डाल रही हूँ मैं चावल का आटा। चावल का आटा डालने से क्या होगा कि जब हम फ्रेंच फ्राई बनाएँगे तो बिल्कुल क्रिस्पी बनेंगे। तो चावल का आटा करीबन मैंने इसमें दो चम्मच के लगभग डाला है और फिर इसमें मैंने डाला है दो, एक चम्मच, डेढ़ चम्मच के लगभग मैदा डाला है। यदि आपके पास चावल का आटा ना हो तो कॉर्नफ्लावर भी इसमें ऐड कर सकते हो। तो इनको दोनों को अच्छे से हमें अच्छे से मिला देना है। ये जो आलू है उन पे अच्छे से कोटिंग हो जानी चाहिए। तो इस तरह से हम इसको टैप टैप भी कर लेंगे। तो इससे क्या होगा, अच्छे से कोटिंग हो जाएगी एक साथ से। अभी दूसरी साइड मैंने ऑयल ऑलरेडी पहले ही चढ़ा रखा था और कढ़ाई में चढ़ा रखा है और ये है ऑयल जो है मस्टर्ड ऑयल यानी सरसों का तेल है। इनको अच्छे से गर्म हो जाना चाहिए, तेज़ गर्म हो जाना चाहिए। उसके बाद में ही सीधा इसमें डाल देंगे। तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा, यदि आप फ्रेंच फ्राई बना रहे हो तो तेज़ गर्म ऑयल में ही बनाना है। तो इन्हों को सभी को हम फ्राई कर लेंगे, बिल्कुल तेज़ गर्म हो गया है और सीधा इन्हों में डाल देंगे। तो एक एक करके ही डालिएगा, एक साथ ऐसे कैसे हाथ से ऐसे कैसे नहीं डालने एक साथ, आपको एक एक करके डालने हैं ताकि चिपके ना, नहीं तो चिपक जाते हैं ऐसे मतलब एक साथ चिपक जाते हैं। तो देखिए मैंने एक एक करके डाले हैं, जब भी थोड़ा बहुत चिपक गए हैं, पर आप इसको इतना टेंशन मत लीजिएगा क्योंकि बाद में ये आराम से निकल जाएँगे, क्योंकि हम फ्राई करेंगे तो इजीली निकल जाएँगे। तो ये देखिए बिल्कुल फ्राई हो चुके हैं, ये देख सकते हो मैंने बिल्कुल फ्राई कर लिए हैं। और आगे मैं बताने वाली हूँ फ्राई इस बार ही नहीं करने, आगे भी करने के, ताकि और भी कुरकुरे बने, किस तरह से रखना आपको। ये भी मैं टिप्स देने वाली हूँ कि ये जैसे आप प्लेट में डालो तो सीधा नरम पड़ जाते हैं, उस तरह से नहीं होना चाहिए। तो आगे पूरा वीडियो देखिएगा, स्किप मत करिएगा, जब भी आपके कुरकुरे रहेंगे और टेस्टी लगेंगे। आप यदि इनको खाना चाहो सीधे तो इस तरह से भी खा सकते हो। तो दूसरा बैच मैं दोबारा से मैं इसमें डाल रही हूँ। तो पूरे जितने भी मैंने आलू कट करके डाल रखे थे पीसेज में, तो इनको इस तरह से कर लेंगे। तो देखिएगा इस ये छलनी जो हम दूध ढकते हैं वो वाली छलनी है, मैंने प्लेट पे रखी हुई है। तो ये मैंने फ्रेंच फ्राई निकाले हैं, सीधा मैंने छलनी में रखे हैं। वो क्यों रखे हैं ये मैं बता दूँ, क्योंकि सीधा हम प्लेट में डाल देंगे तो जो हमने फ्रेंच फ्राई बनाई हो वो नरम पड़ जाएगी, और यदि हम इस तरह से निकालेंगे तो ये नरम नहीं पड़ेगी। पर ये बिल्कुल इस तरह से भी नहीं हुए, बिल्कुल कुरकुरी भी नहीं हुई। आगे मैं बताने वाली क्या करने वाले हैं। तो देखिए गाइस इस तरह से भी आप सीधा खा सकते हो यदि आपका मन कर रहा हो। मेरे बच्चों ने तो आधा खा भी लिया था, जब मैं इसकी फाइनल रेसिपी बनाने वाली थी उससे पहले इसको आधा खा लिया था, चट कर लिया था। तो देखिएगा दूसरी, मैंने दूसरी बार जो मैं इसमें फ्राई कर रही हूँ ये है पनीर। तो ये होममेड पनीर है, घर पे बनाया था मैंने, इसकी रेसिपी मैंने शेयर कर दी है। जैसे एक गिलास दूध में ही बनाई ढेर सारा पनीर, वो मैंने इसकी वीडियो ऑलरेडी वीडियो यूट्यूब पे डाल दी है। यदि आपने नहीं देखी हो तो मैं इसका लिंक भी इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, जाके देख लीजिएगा।
तो देखिए गाइस, दोबारा से मैंने ऑयल में ये दोबारा से फ्रेंच फ्राई मैंने फ्राई कर रखी थी, दोबारा से डाल दी है। तो दोबारा से क्यों डाली है, ताकि जो इसमें थोड़ी बहुत भी क्रिस्पीनेस ना हो, मतलब थोड़ी इतनी क्रिस्पी नहीं है, तो दोबारा से इसको हम आगे chilli potato बनाने वाले हैं, इसलिए इसको फ्राई कर रहे हैं। तो एक बात आपको मैं बता दूं, ये भी आप इसको स्टोर भी करके रख सकते हो इस तरह से फ्रेंच जैसे मैंने फ्राई करी वैसे फ्राई करके और रख सकते हो। और जब भी आपका खाने का मन करे तो दोबारा से इस तरह से फ्राई कर सकते हो। फ्राई करने के बाद में दोबारा से इससे क्या होगा कि बिल्कुल क्रिस्पी बनेंगे, बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे। आगे मैं बताऊँगी कितने क्रिस्पी होंगे। तो ये देखिए गाइस, इसकी आवाज़ सुन सकते हो किस तरह से क्रिस्पी हैं, सुन सकते हो इसकी आवाज़। तो इस तरह से यदि आपको खाना हो दोबारा से इस तरह से फ्राई कर सकते हो और आप एंजॉय कर सकते हो। तो मैंने दोबारा से फ्राई करके रख लिए हैं। दोबारा से मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है, नॉन स्टिक कढ़ाई चढ़ा दी, उसमें डाला मैंने करीबन दो चम्मच ऑयल। वही ऑयल डाला है जो मैं इसमें फ्रेंच फ्राई मतलब फ्राई कर रही थी वही डाला है। अब ये ऑयल थोड़ा सा गर्म हो गया, उसके बाद में मैंने जिंजर गार्लिक को अच्छे से कूट के ढेर सारा जिंजर गार्लिक डालना है इसमें, तो कूट के इसमें डाल देना है। तो इसको ऐसे नहीं है सब्जी में बना रहे इस तरह से बिल्कुल इसे भूनना नहीं है, हल्का सा ये सॉफ्टनेस सा हो जाए। और फिर हमें इसमें अनियन डाल देने हैं, बड़े बड़े मैंने साइज में कट कर रखे हैं, तो अनियन डाल देने हैं, तो प्याज को डाल देना है। अब इनों को भी थोड़ा सा सॉफ्ट हो जा हो जाने देना, ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना है, क्रंची रखना है। और फिर हमें शिमला मिर्च डाल देनी है, यानी कैप्सिकम डाल देना है। यदि आपके पास कैप्सिकम जैसे पीला लाल जैसे कलर में होता है, येलो रेड इनो वाले भी होते हैं कैप्सिकम, तो वो भी डाल सकते हो। थोड़ा सा मैंने थोड़ा सा डाला है नमक ताकि ये थोड़े से सॉफ्ट से हो जाएं। और फिर हम क्या कर रहे हैं, इसमें वाइट सिरका डाल रहे हैं, यानी वाइट विनेगर डाल दे रहे हैं। तो वाइट विनेगर डाल दिया है मैंने करीबन आधा चम्मच के लगभग, यानी आधा ढक्कन था उतना डाला था। अब मैं इसमें डाल दूंगी सोया सॉस। सोया सॉस मैंने करीबन दो चम्मच डाले हैं, थोड़े से बड़े साइज़ के थे, दो चम्मच के लगभग डाला है। तो देख के डालेगा, सॉस सोया सॉस ज़्यादा नहीं पड़ना चाहिए, नहीं तो रेसिपी थोड़ी ख़राब हो सकती है, इसलिए ज़्यादा नहीं डालना है। अब इसमें मैंने ग्रीन चिली सॉस डाल दिया है करीबन एक चम्मच के लगभग। तो उसी कटोरी में जो वही बाउल्स था जिसमें मैं सोया सॉस लिया था, उसी में मैंने डाल के सब डाल रही हूँ मेजरमेंट करके। और अब मैंने पिज़्ज़ा सॉस डाला, थोड़ा सा पिज़्ज़ा सॉस डाला है, ये जिसमें तीखापन रहता है थोड़ा बहुत। यदि आपके पिज़्ज़ा सॉस नहीं हो तो आप शेजवान चटनी भी इसमें ऐड कर सकते हो। तो शेजवान चटनी भी ना हो तो लाल मिर्च पाउडर डाल दीजिए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लाल मिर्च पाउडर से तीखापन आता ही है, आप सभी को पता है। अब इसमें मैंने डाल दिया है टमाटो केचप, टमाटो केचप यानी सॉस। तो हमने इसमें करीबन दो चम्मच के लगभग टमाटो केचप डाल दिया है। अब ये तो अच्छे से पक चुके हैं, सॉस सभी सॉस जो डाले पक चुके हैं। अब हमें क्या करना है, एक कटोरी में बाउल में पानी लेना है और ये मैंने एक चम्मच लिया है जो है कॉर्नफ्लोर। कॉर्नफ्लोर को इस पानी में अच्छे से मिला लिया है, बिल्कुल इसमें गांठें नहीं होने चाहिए, लम्स नहीं होने चाहिए। और फिर इसमें हमें सीधा थोड़ा थोड़ा करके इसमें डालते जाना है, एक साथ नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके डालना है। फिर ये थोड़ा सा थिकनेस में आने लगेगा, पकने लगेगा, बबल से आने लगेंगे जब तक इसको पकाते जाना है। तो ये बबल से इसमें आना शुरू हो गए हैं।
और फिर अब हमें क्या करना है, जो हमने आलू की फ्रेंच फ्राई बना के फ्राई करके रखी हुई है, सीधी उन्हों को इसमें डाल देंगे। जैसे हमने थोड़ा सा पनीर बचा हुआ था वो फ्राई कर लिया तो वो डाल दिया है, और फ्रेंच फ्राई हमने पूरी इसमें डाल दी। कुरकुरी कुरकुरी है बिल्कुल ये। तो लास्ट में डालना है, पहले डाल के नहीं रख देना है, यदि आपको खाना हो उसी टाइम डालना है। फिर और तुरंत हमें निकाल लेना है, क्योंकि ये मतलब गलनी नहीं चाहिए, ये कुरकुरी सी ही अच्छा लगता है। जो chilli potato की रेसिपी बनाने हैं वो कुरकुरी अच्छी लगती है। तो मैं अच्छे से इसकी सॉस की कोटिंग हो चुकी है इस पर। अब इसमें हम क्या डाल रहे हैं, थोड़ा सा ओरिगेनो सीजनिंग डाल रहे हैं तो टेस्ट अच्छा आता है इसमें। अब हम इसमें क्या डालने वाले हैं, चीज़। तो इसमें चीज़ डाल देंगे, यदि आपके पास चीज़ हो तो डालिए, नहीं कोई ज़रूरी नहीं है, स्किप कर सकते हो, कोई ज़रूरी नहीं है। यदि आपके पास हो तो बेटर है, क्योंकि उससे और भी अच्छा टेस्ट इसमें आता है। और इसमें मैंने चीज़ इसमें इतना ही डाला, ज़्यादा नहीं डाला है। आगे मैं इसको सर्व करूँगी जब ऊपर से चीज़ डाल दूँगी, तो गरम गरम है तो ऑटोमेटिक मेल्ट हो जाएगा चीज़। तो ये देखिएगा इसमें मैं सर्व कर दे रही हूँ प्लेट में, प्लेट में सर्व कर दिया है। और थोड़ी सी मैंने सैलेड डाल दी है, खीरा और अनियन की सैलेड करके डाली है। आप डालना चाहो तो डालिए, नहीं कोई ज़रूरी नहीं है। और फिर अब हम इस पे ऊपर चीज़ है, जो चीज़ का थोड़ा सा मतलब क्यूब्स बचा हुआ था वो भी इस पे मैं मतलब कद्दूकस कर दूंगी, स्प्रिंकल कर दूंगी इस तरह से, तो दिखने में अच्छा लगे। और ये ऊपर दिख रहा है, बिल्कुल भी नहीं दिखेगा क्योंकि बिल्कुल गर्मा गर्म हमारा chilli potato है। तो हम इसको इसे स्पून से करेंगे तो ये बिल्कुल मेल्ट हो जाएगा। और ऊपर से मैंने थोड़ी सी हरी मिर्च है उनको कट करके डाल दी है, दिखने में अच्छी लगे, लुकिंग अच्छी लगे इसलिए मैंने डाली है। और ये देख सकते हो हमारी रेसिपी बनके बिल्कुल रेडी हो गई। आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी, आपको हमारी वीडियो थोड़ी भी ज़रा भी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। और हाँ, यदि आपको कोई कन्फ्यूजन हो तो कमेंट करके पूछ लीजिएगा, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगी। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी में। Okay, bye friend.